नमस्कार दोस्तों, तो हम लोग बात कर रहे थे महत्वपूर्ण संगठनों के बारे में। तो आज की इस क्लास में हम लोग जानेंगे वैश्विक पर्यावरण सुविधा के बारे में, जी ई एफ यानी कि ग्लोबल एनवायरनमेंट फैसिलिटी के बारे में। वैश्विक पर्यावरण सुविधा की बात करें तो इसे उन्नीस सौ बानवे में रियो पृथ्वी सम्मेलन के दौरान इसकी स्थापना की गई थी। वैश्विक पर्यावरण सुविधा की स्थापना कब की गई थी? उन्नीस सौ बानवे में। जी ई एफ का मुख्यालय कहाँ है? वॉशिंगटन डीसी में। याद रखिए, इसका मुख्यालय कहाँ है? वॉशिंगटन डीसी में। दुनिया के सबसे चुनौतीपूर्ण पर्यावरणीय मुद्दे के मुद्दों के समाधान के लिए एक सौ तिरासी देशों के साथ मिलकर काम करता है आपका वैश्विक पर्यावरण सुविधा। अब जी ई एफ के हम लोग कार्यों की बात करें तो जी ई एफ विकासशील और संक्रमणशील अर्थव्यवस्था वाले देशों को कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी के क्रियान्वयन के लिए वित्तीय संसाधन उपलब्ध कराता है। पेरिस समझौते के तहत जी ई एफ यानी कि वैश्विक पर्यावरण सुविधा की है कई महत्वपूर्ण भूमिकाएं। जी ई एफ पेरिस समझौते के वित्तीय वित्तीय तंत्र के भाग के रूप में कार्य करता है। जी ई एफ की जलवायु परिवर्तन शमन रणनीति विकासशील देशों के को कम उत्सर्जन और जलवायु सह विकास की ओर परिवर्तनकारी बदलाव के लिए सहयोग करती है आपकी वैश्विक पर्यावरण सुविधा। वैश्विक पर्यावरण सुविधा साझे समुद्री और ताज़ा जल पारिस्थितिक तंत्रों में सीमा पारीय सहयोग का समर्थन भी करता है। यू एन सी सी डी के लिए वित्तीय तंत्र भी है आपका जी ई एफ। जी ई एफ की परियोजनाओं में लैंगिक पहलुओं का व्यवस्थित समावेश, बेहतर पर्यावरणीय प्रभाव और लैंगिक समानता के बीच सकारात्मक तालमेल बना सकता है। तो ये आपके सभी कार्य थे आप वैश्विक पर्यावरण सुविधा के, जी ई एफ के।
ग्लोबल एनवायरनमेंटल फैसिलिटी। इसके चार फोकस क्षेत्र हैं। इसके चार फोकस क्षेत्र हैं। कौन कौन से हैं? जलवायु परिवर्तन, जैव विविधता, अंतर्राष्ट्रीय जल, ओजोन परत संरक्षण। 2001 में पर्सिस्टेंट ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट्स प्रोग्राम को जीईएफ में शामिल किया गया। वैश्विक पर्यावरण सुविधा यानी कि जीईएफ के अन्य तथ्यों की बात करें हम लोग तो इसके अन्य तथ्यों की बात करें तो जीईएफ अनुदान के मुख्य तीन प्रकार होते हैं। बड़े आकार की प्रोजेक्ट फंडिंग मिलियन डॉलर से अधिक, एक मिलियन डॉलर से अधिक, मध्यम आकार एक मिलियन डॉलर तक, और गतिविधि अनुदान को सक्षम करना। ये तीन इसके अनुदान के मुख्य क्षेत्र हैं। ठीक है, कितने से कितना दिया जा सकता है, कितना अनुदान किस श्रेणी में दिया जाएगा। बड़े आकार में आपका एक मिलियन से अधिक डॉलर से अधिक, दूसरे में एक मिलियन तक, फिर इसमें और कम। ठीक है, तो एक था आपका वैश्विक पर्यावरण सुविधा, ग्लोबल एनवायरनमेंट फैसिलिटी जीईएफ। अगली क्लास में हम लोग बात करेंगे बहुत ही महत्वपूर्ण संगठन है आपका केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो सीबीआई। अक्सर आप लोग चर्चा में इसका नाम सुनते रहते हैं, तो हम लोग बात करेंगे इसके बारे में।